प्रभू, क्या संसार में केवल सुख का होना संभो नहीं है? प्रद्य कात्मा का लक्ष केवल सुख की प्राप्ती ही तो है पर्मानंद की प्राप्ते किन्तो हम सुख नहीं सुख को प्रदान करने वाली वस्तों को एकत्रत करना है जीवन का उतेश्य मान लेते इस अब संसार माया सब कुछ दश्वर इन वस्तों को हम सुख का सोच समझ कर इकत्रत कर रहें वो सदेव नहीं रहें जो व्यक्ति सद्ध्य को जानते हुए भी लोब का परित्याग नहीं करते वो सदेव इने खोने के भए में चीते और जो व्यक्ति सद्ध्य को जानते ही नहीं वो अंकार में चीते और जहां अंकार उन भए उबस्ते थो मा सुख कैसे रह सकता किसी को ये दुख है कि उसके पास कुछ भी नहीं और जिसके पास सब कुछ उसे ये दुख है कि पाने को खुछ शेश नहीं जुख को हम स्वयम अपने दिश्टिकोन से परिभाश्यत कर देते हैं जबकि वास्तविक्ता इससे पिनना इसलिए आवश्रकता है आना सक्त रहें कि किन्तु प्रभू क्या आ सकते स्वाभाविक नहीं है पर दुख का मूल कारण भी तो यही है रिश्टिकोन कि आसकते हमारे मन की शांती को छीन लेती है उसे भंग कर देती है हमारी पुद्धी को स्थिर नहीं रहने देती है उसे चंचल बना देती है आसकती से प्रमाद की उत्पत्ती होती है प्रमाद मद होता और मद अहंकार का स्रोत है और अहंकार पूर्णता अशुप्धा में परिवर्तित हो जाता है अर्थात आसकती अशुप्धा की चननी है इसलिए अनावश्चक है तो प्रभू आसकती को अनासकती में कैसे परिवर्तित किया जा सकता है और हम आसकती से कैसे उबर सकते हैं प्रभू आसकती से मुक्त होना ही अनासकती आसकती हीन होने के लिए अपने और पराय का भेद मिटाना अनिवार रहें और ये तब ही सम्भव होगा जब हम सुक की खोज बाहर नहीं अपने भीतर करें जब हम यथार्थ को पहचाने उसे स्विकार करें हम अपने सुक को सांसारिक कत्वों से परिभाशित नहीं करें जब तक हम ऐसा करते रहेंगे हम बंधते जाएंगे जब हम स्वयम अपने भीतर छांकना आरंब करेंगे हमारी मुक्ती का माद स्वता प्रशस्त होता जाएगा